स्वागत करते हैं सभी का चैनल पर एक बार फिर से। सेकंड राउंड की काउंसलिंग आपकी स्टार्ट हो गई है, आपके रजिस्टर होने लगे हैं। अब देखिए यहाँ पर छात्रों के लिए फिर से टेंशन वाली बात है कि आपके पाँच सौ रुपये और आपकी सिक्योरिटी फ़ी दोबारा से सबमिट हो रही है, तो क्या ये बात सच है? तो चलिए अपग्रेड वाले स्टूडेंट के लिए यहाँ पर थोड़ा सा इन्फॉर्म करना चाहेंगे। अगर आप नए हैं तो जल्दी से subscribe करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए। टेलीग्राम इंस्टाग्राम चाहते हैं तो वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। जाने के बाद में चलिए लॉग कर लेते हैं अपने ID passwords. ID password login करने के बाद में आपको यहाँ पर डिसीजन मेकिंग पर लेकर के चलते हैं और आपको शो करते हैं कि यहाँ पर एक्सेप्ट और फ्रीज सीट को किया गया है। Then second round की काउंसलिंग करेंगे तो उसमें आपका जो payment है वो कितना रहेगा। तो चलिए डिसीजन मेकिंग पर एक बार इसको ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर आपका एक्सेप्ट और फ्रीज ऑप्शन आपको देखने को मिल गया है। अब देखिए अगर अपग्रेड स्टूडेंट कराते हैं तो payment कितना रहेगा वो भी एक बार चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको करना क्या है, काउंसलिंग रजिस्टर पे आपको जाने के बाद में यहाँ पर आपको काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन अपना कराना होगा। तो यहाँ सीधा इसको ओपन कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पर आपको राउंड टू के लिए पार्टिसिपेशन आपका फेज़ वन शो हो रहा होगा। Then नीचे आने के बाद में आपको payment के लिए आपको यहाँ पर click here to pay via bill desk से आपको ऑनलाइन payment करना है। उसके बाद यहाँ पर काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन फ़ी आपकी रहने वाली है पाँच सौ और प्लस आपका सिक्योरिटी। अब ये समझ नहीं आ रहा फ्रेंड्स कि यहाँ पर सिक्योरिटी आपसे दोबारा क्यों ली जा रही है। आपको ये सिक्योरिटी जब आप सबमिट कर चुके हो, आपको तो सिर्फ कॉलेज चेंज करना है, तो आपको सिर्फ और सिर्फ पाँच सौ रुपये का payment आपको करना चाहिए था। अब यहाँ पर आपने प्रोस्पेक्टर में भी कहीं पर भी इसको इन्फॉर्म नहीं किया कि आप सिक्योरिटी फ़ी सबमिट करेंगे अपग्रेड कराने पर। तो ये सरासर थोड़ी सी चीज़ें आपको टेंशन देने वाली हैं। तो I hope friends यहाँ पर अगर आप चाहते हैं अपग्रेड कराना तो आपको यहाँ पर पाँच सौ रुपये का payment तो करना होगा, उसके अलावा आपको यहाँ पर पाँच हज़ार का payment भी करना पड़ेगा। तो ये थोड़ा सा बैड न्यूज़ है आप सभी के लिए। उसके बाद आप क्या करेंगे, अपना इसको payment करने के बाद सबमिट ऑप्शन पर सबमिट कर देंगे और नेक्स्ट आपका जो चॉइस फिलिंग होगा आप अपनी चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। तो ये थोड़ा सा आपत्तिजनक चीज़ है, तो इसके लिए थोड़ा सा हम भी बहुत ही ज़्यादा दुखी हैं कि ऐसा होना नहीं चाहिए छात्रों के साथ, बहुत ही ज़्यादा ये चीज़ फ्रॉड है। या तो इन्फॉर्म करें या उस चीज़ को पहले से ही बता के रखें कि आपका सिक्योरिटी फ़ी लगने वाला है, ठीक है। तो स्टूडेंट के साथ में थोड़ा फ्रॉड करना फैकल्टी को छोड़ देना चाहिए। सो I hope friends आप सभी लोग समझ गए होंगे किस तरीके से आपको यहाँ पर फ़ीस का payment करना है और अपनी कितनी payment आपको करनी होगी। तो चलिए अभी के लिए इतना ही। वीडियो को लाइक ज़रूर करके जाना, अपने फ्रेंड्स को शेयर भी करें और subscribe भी करके रखें। Thanks for watching.